सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों, आज की इस वीडियो में भूगोल के 50 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो किसी न किसी परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। मैं आपको फिर से बता रहा हूं साथियों, ये प्रश्न इतने इंपॉर्टेंट है कि परीक्षाओं में एक बार नहीं बल्कि बार-बार यानी कि कई बार ये साथियों प्रश्न पूछे जा चुके हैं और आने वाले समय में यानी कि आने वाली परीक्षाओं में भी पूछने की पूरी पूरी संभावना है। तो 50 प्रश्नों को साथियों रट लीजिएगा, अपने माइंड में स्टोर कर लीजिएगा, परीक्षा में आपको यही प्रश्न देखने को मिलेगा ज्योग्राफी से। तो पहला प्रश्न यहाँ पर है, आपको बताना है इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कि मीठी क्रांति इनमें से किसके उत्पादन से संबंधित है। देखिए, इसमें से बात करें मीठी क्रांति की अगर बात करें तो इसका संबंध किससे है? इसका संबंध है शहद से। ये पहली बात आपको ध्यान रखना है। अच्छा, मीठी क्रांति की अगर बात करें साथियों तो इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य ये है कि शहद के उत्पाद किया जाए, यानी कि शहद का उत्पादन किया जाए, तो इसमें वैज्ञानिक पद्धति को अपनाया जाए और किसान लोग जो है वैज्ञानिक पद्धति को अपनाकर अपनी आय में इजाफा कर लें। तो ये इसका उद्देश्य हो जाता है। आपसे उद्देश्य भी हो सकता है पूछ लिया जाए कि मीठी क्रांति का क्या उद्देश्य है, तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद देखिए साथियों, अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपको बताना इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा कि समोच्च जुताई का मतलब क्या है। तो समोच्च जुताई की अगर बात करें साथियों तो समोच्च रेखाओं के साथ ढालू भूमि पर जुताई करना क्या कहलाती है? समोच्च जुताई कहलाती है, ये आपको ध्यान देना है। अब उसके बाद देखिए, भारत में चाय कॉफी की फसल फसलों की किस श्रेणी में आती है? जो चाय की फसल है, कॉफी की फसल है, ये किस श्रेणी में आती है, ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश करेंगे। चलिए चलिए तो यहां पर अगर साथियों बात करें, देखिए बागवानी फसलें लिखा है। अगर बात करें हम लोग केले की, अंगूर की, प्याज की, ठीक है, ये सारे किसके अंतर्गत आती हैं? ये तो बागवानी फसलों के अंतर्गत आती हैं। केला है, अंगूर है, प्याज है, आलू है। लेकिन अगर बात करते हैं साथियों चाय की, कॉफी की फसल की, तो ये सब के सब साथियों वृक्षारोपण फसलों के अंतर्गत आती हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए साथियों, अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि केसर का एक उत्पाद है, यानी कि केसर पश्चिम बंगाल का एक उत्पाद है या गोवा का है, जम्मू कश्मीर का है या अरुणाचल प्रदेश का है। इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर आपको बताना है, बताइए। चलिए, तो यहां पर साथियों बात करें इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो केसर का उत्पादन कहां पर किया जाता है? जम्मू कश्मीर में किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जिनका उत्तर है बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर है। उसके बाद देखिए, कौन सा भारतीय राज्य सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश या मध्य प्रदेश। तो यहां पर आपका राइट आंसर जो होगा, सोयाबीन की अगर बात करते हैं साथियों तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा उगाया जाता है। राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। चलिए अच्छा, यहां पर हम दूसरे तीसरे नंबर का भी देख लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करें कि मध्य प्रदेश सोयाबीन के उत्पादन में पहले इस नंबर पर है।
दूसरे नंबर की साथियों अगर बात करें तो महाराष्ट्र और तीसरे स्थान की बात करें तो राजस्थान है। उर्वरकों में क्रांति का संबंध, यानी कि उर्वरकों में क्रांति का संबंध किस रंग से है, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश कीजिए। जैसे कि यहाँ पर साथियों अगर हम लोग बात करें भूरी क्रांति की, तो भूरी क्रांति की बात करें तो ये उर्वरक उत्पादन से संबंधित है, यानी कि उर्वरक में क्रांति या उर्वरक क्रांति का संबंध किससे है, तो भूरी क्रांति से है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। चलिए उसके बाद साथियों यहां पर बात करें काली क्रांति आपने सुनी होगी, तो काली क्रांति किससे संबंधित है, कच्चे तेल से संबंधित है। उसके अलावा बात करें जो लाल क्रांति है तो ये टमाटर के उत्पादन से संबंधित है। सुनहरी क्रांति की बात करें तो ये फलों के उत्पादन से संबंधित है। और गुलाबी क्रांति की बात करें तो यह झींगा मछली के उत्पादन से संबंधित है। उसी प्रकार भूरी क्रांति जो है साथियों ये उर्वरक के उत्पादन से संबंधित है। इतना आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए साथियों किसके अलावा निम्नलिखित में से सभी खरीफ की फसलें हैं, तो इसमें से एक खरीफ की फसल नहीं है, वो कौन सी है ये आपको बताना है। देखिए बात करें यहाँ पर गेहूं की अगर बात करें तो गेहूं खरीफ की फसल थोड़ी ना भाई, ये तो रबी की फसल है। उसके अलावा बाजरा है, रागी है, मक्का, ये सारी के सारी जो है ये सारी के सारी खरीफ की फसलें हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न कि बालाघाट खानों में निम्नलिखित में से कौन सी धातु प्रचुर मात्रा में पाई जाती है, आपसे पूछा जा रहा है। तो बालाघाट अगर खान की बात करें ये साथियों कहां पर स्थित है, ये तो मध्य प्रदेश में स्थित है। यहां पर किसकी खान पाई जाती है, तो मैंगनीज की खान पाई जाती है। ये दो बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी डिगबोई में स्थित है, यानी कि जो भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी है ये डिगबोई में स्थित है। तो ये डिगबोई कहां पर है, तो देखिए ऑप्शन में अगर ये आ जाता डिगबोई तो डिगबोई आपका उत्तर हो जाता, अगर असम आ जाता तो असम उत्तर हो जाता। तो दोनों बातें आप लोग ध्यान रखेंगे कि जो भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी है ये असम के डिगबोई में स्थित है। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। साथियों आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस क्लास को आप सभी लोग एक बार शेयर कर देंगे अपने मित्रों के पास। जो लोग भी कंपटीशन के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के पास इस वीडियो को पहुंचा देंगे। साथियों इस वीडियो को लाइक कर देंगे अगर आपने लाइक ना किया हो, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी बता देंगे कि एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहां पर है। तो जो एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र है वो कहां पर स्थित है, वो असम में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो लोग भी ऑप्शन नंबर ए के साथ हैं, ए के साथ नहीं बल्कि बी के साथ हैं, उन सभी का बिल्कुल सही उत्तर है। उसके बाद देखिए कि निम्न में से किसकी खदानें कर्नाटक में बहुतायत मात्रा में पाई जाती है। तो किसकी खदानें कर्नाटक में पाई जाती हैं? आपने सुना होगा साथियों, सोने की अगर बात करें तो भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जहां सोने सबसे अधिक पाया जाता है? तो आपका उत्तर होना चाहिए कर्नाटक। तो वही तो पूछा जा रहा है कि भाई किसकी खदानें कर्नाटक में सबसे ज्यादा हैं, तो सोने की खदानें कर्नाटक में सबसे ज्यादा हैं।
उसके बाद देखिए सिंहभूम खान किस राज्य में स्थित है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो सिंहभूम खान की अगर बात करें तो ये कहाँ पर स्थित है, झारखंड में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो लोग भी यहाँ पर इस क्वेश्चन का right answer option number C बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। उसके बाद देखिए राजस्थान तांबे रिजर्व के लिए जाना जाता है या मैग्नीज रिजर्व के लिए जाना जाता है, सोने के लिए या लोहे के लिए, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो यहाँ पर साथियों बात करें अगर हम लोग राजस्थान की, तो ये तो तांबे रिजर्व के रूप में जाना जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए यहाँ पर दो बातें आपको ध्यान देना है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि राजस्थान जो है ये किसके रिजर्व के लिए जाना जाता है, तो तांबे रिजर्व के लिए जाना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तांबे साथियों यहाँ पर अगर राजस्थान की बात करें, कई सारे नेशनल पार्क आप सभी लोगों को ध्यान रखना है। पहली बात के राजस्थान में ही रणथंभौर नेशनल पार्क है, दूसरी बात सरिस्का नेशनल पार्क कहाँ पर है, तो ये भी राजस्थान में ही स्थित है। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताने इसका राइट आंसर क्या होगा कि मुंबई को मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कहते हैं या अहमदाबाद को या कोलकाता को या सूरत को कहते हैं, किसको कहते हैं ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर साथियों आपको बताना ही क्या होगा। देखिए यहाँ पर सबसे पहले अगर यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, आपसे प्रश्न ये पूछा जाता है कि भारत के सूती वस्त्रों की राजधानी किसे कहा जाता है, तो महाराष्ट्र के मुंबई को सूती वस्त्रों की राजधानी कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तीन से चार तरह के इसी प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। अगर आपसे पूछा जाता है कि उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, तो उत्तर प्रदेश के कानपुर को उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाता है कि दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, तो तमिलनाडु के कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। लेकिन यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो गुजरात के अहमदाबाद को मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है। ये चार मुख्य बातें आपको ध्यान रखना है। अब साथियों उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत में निर्मित पहला नाभिकीय रिएक्टर कौन सा है। भारत में निर्मित पहला नाभिकीय रिएक्टर की बात करें तो कौन सा है साथियों, अप्सरा है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि बी ए आर सी बार्क कहते हैं, ये कहाँ पर स्थित है, तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र साथियों कहाँ पर स्थित है, मुंबई में स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो लोग भी ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब की गई, तो 1945 यानी कि 19 दिसंबर 1945 को इसकी स्थापना की गई, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे पूछ ले कि जो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है इसका मतलब उद्देश्य क्या है, तो जो परमाणु ऊर्जा होती है तो परमाणु ऊर्जा के प्रयोग के लिए बिजली का उत्पादन करना, ये आपको ध्यान रखना है, ये इसका उद्देश्य है। उसके बाद देखेंगे जो हावड़ा ब्रिज है साथियों ये किस शहर में स्थित है। हावड़ा ब्रिज की अगर बात करें साथियों ये कहां पर स्थित है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो पश्चिम बंगाल में स्थित है क्या हावड़ा ब्रिज, इसलिए इसका राइट आंसर कोलकाता हो जाएगा। तो अगर आपके उत्तर के रूप में साथियों पश्चिम बंगाल आ जाए तो हावड़ा ब्रिज क्या लगाओगे, पश्चिम बंगाल लगाओगे। चूंकि कोलकाता पश्चिम बंगाल में ही स्थित है तो इसलिए हावड़ा ब्रिज कहां पर कहा जाएगा, कोलकाता में कहा जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए साथियों कौन सी नदी के किनारे पर है हावड़ा ब्रिज, तो क्या बताओगे भाई, हुगली नदी आपको बताना है, ठीक है।
चलिए, यानी कि हुगली नदी के ऊपर ही बना हुआ है हावड़ा ब्रिज। तो जैसे जैसे एग्जामिनर चाहे वैसे प्रश्न आपसे पूछ सकता है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सड़क घनत्व सर्वाधिक है। सड़क घनत्व साथियों कहां पर स्थित है ये आपसे पूछा जा रहा है। यानी कि सड़क घनत्व के मामले में पहले स्थान पर साथियों कौन है? केरल जो है वो पहले स्थान पर है, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्र को समर्पित ढोला सदिया पुल किस नदी पर बना है? तो बात करें साथियों ढोला सदिया पुल की अगर बात करें तो किस नदी पर बना हुआ है? तो ये लोहित नदी पर बना हुआ है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए परीक्षा में अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि ढोला सदिया सेतु कहां पर बना हुआ है तो क्या बताओगे? लोहित ही बताओगे। अगर आपसे पूछ लिया जाए भूपेन हजारिका सेतु कहां पर बना हुआ है तो ये भी बताओगे लोहित नदी पर ही बना हुआ है, क्योंकि दोनों एक ही चीज है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न है कि रेल कोच फैक्ट्री पंजाब के किस शहर में स्थित है? जो रेल कोच फैक्ट्री है पंजाब में स्थित है, कहां पर स्थित है? पंजाब के। तो पंजाब के साथियों कपूरथला में स्थित है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए साथियों अगला प्रश्न के भारत की पहली इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रिक ट्रेन किस वर्ष शुरू की गई? जो भारत की पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन थी साथियों ये कब शुरू की गई? तो आपका राइट आंसर जो होना चाहिए वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा, यानी कि 1925 में सबसे पहली बार शुरू की गई भारत की जो पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन थी साथियों, ये बात करें कब? 1925 से शुरू की गई, ये आपको ध्यान रखना है। और कहां से शुरू की गई यह भी आपसे पूछा जा सकता है, तो छत्रपति शिवाजी टर्मिनल से शुरू की गई, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद पूछा जा रहा है कि चाबहार बंदरगाह किस देश में स्थित है? तो चाबहार बंदरगाह की अगर बात करें तो कहां पर स्थित है साथियों? ईरान में स्थित है। ईरान का एक ही सिर्फ बंदरगाह है और कौन सा स्थित है? तो चाबहार बंदरगाह एकमात्र बंदरगाह है किसका? ईरान का। यह मुख्य बात आपको ध्यान रखना है। अगले नंबर का प्रश्न आप लोग देखिए कि भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार कैसे होता है? तो जो भारत का जो मैक्सिमम साथियों फॉरेन बिजनेस है, विदेशी व्यापार है, ये कैसे होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। भूमि और हवाई मार्गों के माध्यम से, भूमि और समुद्री मार्गों के माध्यम से, भूमि हवाई समुद्री प्रत्येक मार्ग के माध्यम से, या समुद्री और हवाई मार्गों के माध्यम से समान रूप से। तो बात करें साथियों समुद्री मार्ग से भी और हवाई मार्गों से भी समान रूप से होता है, तो उपयुक्त उत्तर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। अगले नंबर का प्रश्न आप लोग देखिए कि भारत में इनमें से किस बंदरगाह का नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह रखा गया है? तो कौन सा बंदरगाह था साथियों जो गुजरात में था? कांडला बंदरगाह। गुजरात का जो साथियों कांडला बंदरगाह है, इसका नाम साथियों क्या कर दिया गया है? आप सभी लोग जानते हैं, दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसलिए राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, और जो लोग भी ऑप्शन नंबर ए के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है आप सभी लोगों का।
हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड कहाँ पर स्थित है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड की बात करें, ये कहाँ पर स्थित है साथियों? तो विशाखपट्टनम में स्थित है। और विशाखपट्टनम कहाँ पर स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। ये दो बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। तो कभी एग्जामिनर साथियों विशाखपट्टनम नहीं देकर आंध्र प्रदेश दे देगा, तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, आपको सही उत्तर की तरफ ही जाना है। हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी आपसे पूछी जा रही है, कौन सी है बताइए। चलिए देखिए, बात करें, वैसे तो आपने हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला पढ़ी होगी, ठीक है। आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी राजधानी कौन सी है, सॉरी सबसे बड़ा नगर कौन सा है, तो शिमला ही है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। लेकिन साथियों यहाँ पर बात करें दूसरी राजधानी की अगर बात करें तो यहाँ पर क्या राइट आंसर होगा? धर्मशाला इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें साथियों जो धर्मशाला है ये हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी कब घोषित किया गया, तो 2017 में इसको घोषित किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न कि ईटानगर शहर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है, तो ईटानगर किसी राज्य की राजधानी है और किस राज्य की राजधानी है तो आपको मालूम होना चाहिए अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है। इसलिए इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर जो है वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न कि जम्मू इनमें से किस नदी के तट पर स्थित है, जम्मू है इनमें से किस नदी के तट पर स्थित है, ये आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। तो जम्मू की अगर बात करें तो साथियों तवी नदी के तट पर स्थित है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। जो लोग भी जा रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगर आपसे पूछ लिया जाए जो ओडिशा का कटक है वो किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है, तो महानदी के किनारे पर बसा हुआ है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि गोरखपुर किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है, तो राप्ती नदी के किनारे पर बसा हुआ है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कुरनूल किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है, तो तुंगभद्रा नदी के किनारे पर बसा हुआ है। लेकिन जम्मू की बात आएगी तो तवी नदी के किनारे पर बसा हुआ है जम्मू। ये दो बातें चार बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद देखिए कि मदुरै शहर किस नदी के तट पर स्थित है। जो मदुरै शहर है आपको मालूम होना चाहिए मदुरै शहर कहाँ पर स्थित है, तो तमिलनाडु में स्थित है। ये किस नदी के किनारे पर स्थित है ये आपसे पूछा जा रहा है, तो साथियों वेगई नदी के किनारे पर स्थित है, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर जो है वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। चलिए अब उसके बाद देखते हैं अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत में ओडिशा राज्य में स्थित एक धार्मिक शहर है, उस धार्मिक शहर का नाम आपको बताना है कौन सा है, बताइए। चलिए तो यहाँ पर साथियों बात करें इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, पुरी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओडिशा में जो साथियों पुरी है, ये आपने हो सकता हो सुना हो, पुरी एक जिला है जो कि ओडिशा में स्थित है। यहाँ पर बहुत सारे कई सारे पवित्र स्थल हैं, इस वजह से इसको साथियों क्या धार्मिक शहर जो है वो कहा जाता है। कई सारे धार्मिक धार्मिक मूर्तियां हैं यहाँ पर, कई सारे मंदिर हैं साथियों, इस वजह से इसको कहा जाता है।
तो अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताने की कोशिश करेंगे। पूछा जा रहा है कि मलेशिया की मुद्रा है, यानी कि मलेशिया में किस नाम की मुद्रा है, रिंगित है, पेसो है, काचा है या यूरो है। तो यहाँ पर साथियों अगर बात करें इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पर साथियों आप सभी लोग ध्यान रखेंगे रिंगित इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मलेशिया की मुद्रा रिंगित है, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सी बेलारूस की राजधानी है। तो बेलारूस की राजधानी की बात करें तो बेलारूस की राजधानी क्या है, मिन्स्क है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर जिनका भी ऑप्शन नंबर ए है बिल्कुल करेक्ट है। अगर बात करें ब्रुसेल्स की तो ये साथियों बेल्जियम की राजधानी है। अगर बात करें साथियों मोरोनी की तो ये कोमोरोस की राजधानी है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। वैसे बेल्जियम की राजधानी ही आपको ध्यान रखना है ब्रुसेल्स, ठीक है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सी बोत्सवाना की, यहाँ पर साथियों कुछ मिसिंग है, तो यहाँ पर ये सारी मुद्राएँ लिखी हुई साथियों, तो ये पूछा होगा कि बोत्सवाना देश की मुद्रा कौन सी है। टाइपिस्ट ने थोड़ा सा नहीं लिख पाया, कोई दिक्कत नहीं। तो बोत्सवाना की अगर मुद्रा की बात करें तो जो पुला है ये किसकी मुद्रा है, ये बोत्सवाना की मुद्रा है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए भाई, उसके अलावा साथियों बात करें यहाँ पर डॉलर किसकी साथियों मुद्रा होती है, आप सभी लोग जानते हैं अमेरिका की मुद्रा डॉलर होती है। येन की बात करें ये जापान की मुद्रा होती है। पवित्र शहर मक्का जो है वो कहाँ पर स्थित है, कौन से देश में स्थित है, संयुक्त अरब अमीरात में, सऊदी अरब में, कतर में या अबू धाबी में। तो बात करें सऊदी अरब में साथियों क्या है, मक्का है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि बागुइयो शहर को पाइन सिटी कहा जाता है, यह किस शहर में स्थित है, किस ये शहर जो है ये किस देश में स्थित है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों बात करें इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा, देखिए पहली बात आपको ध्यान रखना है कि फिलीपींस में एक शहर है जिसका नाम है बागुइयो शहर। बागुइयो शहर को किस क्या ना कहा जाता है, तो पाइन सिटी कहा जाता है। ये कहाँ पर स्थित है, तो ये फिलीपींस में स्थित है, इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अब उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किस शहर को ब्लू सिटी के नाम से जाना जाता है। तो ब्लू सिटी की अगर बात करें क्या कहा जाता है, देखिए जयपुर की अगर बात करें आप सभी लोग जानते हैं पिंक सिटी कहा जाता है। अजमेर की बात करें तो राजस्थान का हृदय कहा जाता है। बीकानेर की बात करें तो ऊँटों का देश कहा जाता है। लेकिन जब जोधपुर की बात आती है तो जोधपुर को ब्लू सिटी कहा जाता है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है और जो लोग भी ऑप्शन नंबर सी के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। उसके बाद देखिए साथियों प्रसिद्ध जुलू जनजाति किस देश से संबंधित है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर साथियों बात करें जुलू जनजाति कहाँ पर पाई जाती है, तो दक्षिण अफ्रीका में जुलू जनजाति पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि मसाई जनजाति कहाँ पर पाई जाती है। अभी आपने देखा जुलू जनजाति ये तो दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है, लेकिन बात करें मसाई जनजाति की तो ये कहाँ पर पाई जाती है, इसका राइट आंसर जो होगा वो सिर्फ अफ्रीका होगा, ये आपको ध्यान रखना है।
उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न कि ब्राजील में कॉफी के बागानों को के नाम से जाना जाता है, यानी कि किस नाम से जाना जाता है? ब्राजील में जो कॉफ़ी के बागान होते हैं इनको किस नाम से जाना जाता है? तो इनको फजेंडा कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? फजेंडा कहा जाता है, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें पूरी दुनिया में कॉफ़ी का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ पर किया जाता है तो ब्राजील में ही किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि अंगूर की खेती इनमें से किस क्षेत्र की विशेषता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो अंगूर की अगर खेती की बात करें तो भूमध्य सागरीय क्षेत्र की विशेषता है। राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। चलिए अगर बात करें भूमध्य सागरीय क्षेत्र की बात करें तो आपसे पूछा जाएगा कि किसको विश्व के बागानों की भूमि कहा जाता है। तो विश्व के बागानों की भूमि किसे कहा जाता है? भूमध्य सागरीय क्षेत्र को ही कहा जाता है। तो ये भी आप लोग एक बार ध्यान देंगे। उसके बाद देखिए कि बिग पाइच पाइपलाइन निम्नलिखित में से किसका परिवहन करती है? खाद्य तेल का, जल का, पेट्रोलियम का या शुगर सिरप का? तो बिग इच पाइपलाइन निम्नलिखित में से किसका परिवहन करती है साथियों? तो पेट्रोलियम का परिवहन करती है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि विश्व के सबसे अधिक प्राकृतिक गैस भंडार किस देश में स्थित है। तो यहाँ पर साथियों राइट आंसर क्या होगा बताने की कोशिश कीजिए आप सभी लोग। तो विश्व के सबसे अधिक प्राकृतिक गैस भंडार की अगर बात करें तो ये तो रूस में पाई जाती है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। काला सोना किसे कहा जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश करेंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। काला सोना अपरिष्कृत सोने को कहते हैं, पेट्रोल को कहते हैं, कोयले को कहते हैं या कार्बन को कहते हैं, ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है। तो सबसे पहले अगर साथियों बात करें कोयले की, यहाँ पर अगर बात करें तो कोयलों को क्या कहा जाता है? जीवाश्म ईंधन कहा जाता है। और बात करें काले सोने की बात करें तो पेट्रोल को क्या कहा जाता है? काला सोना कहा जाता है। ये दो मुख्य रूप से बातें आपको ध्यान रखना है। तो साथियों किस देश में स्थित है? तो बात करें साथियों ईरान की, जिसकी राजधानी तेहरान है, तो इस देश में चाबहार बंदरगाह स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका जाएगा तो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न के भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? देखिए इतिहास के जनक की बात करें तो हेरोडोटस को कहा जाता है, लेकिन भूगोल के जनक की बात करें तो इरेटोस्थनीज को कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो लोग भी ऑप्शन नंबर सी के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। अगर बात करें भूभौतिकी, भूभौतिकी को जन्म किसने दिया ये आपसे पूछा जाए तो तब भी आपका उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि इरेटोस्थनीज। उसके बाद देखिए आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा ग्लोबल कॉमन्स का एक भाग है। तो ग्लोबल कॉमन्स का एक भाग कौन सा है ये आप लोग ध्यान रखेंगे, अंटार्कटिका है। इसका right answer option number D के साथ जाएगा। ऐतिहासिक खगोल विज्ञान के अनुसार कितने चक्र हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों बात करें ऐतिहासिक खगोल विज्ञान की तो कितने चक्र हैं साथियों? बारह चक्र है, इसलिए आपका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किस राज्य की भू सीमा नेपाल से जुड़ी नहीं है। उससे पहले हमें मालूम होना चाहिए कि नेपाल से साथियों जुड़ी हैं कौन-कौन से राज्य की सीमा। तो क्या झारखंड की जुड़ी है? नहीं भाई, बिहार की जुड़ी है, उत्तराखंड की जुड़ी है, पश्चिम बंगाल की जुड़ी है।
ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, यानी कि झारखंड के साथ। भारत के इनमें से किस राज्य की सीमा महाराष्ट्र की सीमा से जुड़ी नहीं है? तो महाराष्ट्र की सीमा से जुड़ी नहीं है। कौन कौन सी जुड़ी है? तो तेलंगाना जुड़ी है। उसके अलावा साथियों बात करें यहाँ पर कर्नाटक जुड़ी है और छत्तीसगढ़ जुड़ी है, लेकिन ओडिशा नहीं जुड़ी है। तो राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए साथियों, क्लास का अंतिम क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या क्या हो सकता है ये आपको बताना है। तो बात करें पश्चिम बंगाल जो देश है इसके साथ कौन कौन सी देशों की सीमाएं जो हैं वो जुड़ी हैं। तो बात करें साथियों, एक तो बांग्लादेश हो जाएगा, एक आपका भूटान हो जाएगा और एक आपका नेपाल हो जाएगा। तो तीन देश ऐसे हैं जो पश्चिम बंगाल की सीमा को टच करते हैं या पश्चिम बंगाल इन तीन देशों की सीमा को टच करता है। तो राइट आंसर आपका जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। तो जो लोग भी ऑप्शन नंबर डी के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है आप सभी लोगों का भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये थे साथियों ज्योग्राफी के इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को लाइक कीजिएगा, क्लास को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।